एलो मेरा Bumper Shot एक नेट दो नेट उफाई सब कहाँ ओ बंदा आगया जल्दी से मालेंगे एक छोटा सा कबर बहुत हाँ जल्दी से इसको किल करेंगे इसका बंदा और भी आ रहा है तक तो ऐसा ही रहा है ओ पूरा squad खतम and booyah हम पहुँच चुके heroic पर बहुत हाँ तो आज की वीडियो में आप सभी को बताएंगे कैसे आप ECD clash squad पे heroic पहुँच सकते हो तो पांच ऐसी टिप्स दोंगा जो आप follow करके पहुच सकते हो तो जरूर मेरे भाई चैनल पर नया हो चैनल को subscribe कर दो और वीडियो को जरूर शेयर करना सब को पता चलना चाहिए और तो clash squad का पहला नंबर टिप्स तो पहला नंबर टिप्स पहले आते हैं फर्स्ट राउंड टिप्स तो फर्स्ट राउंड पे हमको मिलता है एक पिस्टॉल जो आप ग्लोब 18 चूज करोगे जो ग्लोब 18 पिस्टॉल का एक टिप्स दोंगा जब भी आप पिस्टॉल राउं तो पिस्टॉल राउंड पे एक टेक्निक आपको बताऊंगा आपका तीनों बंदे एक बंदे को घेर के मारो तो देख सकते हम लोग दो बंदा मिलके एक बंदे को मार रहे हैं तो आलोईज दो बंदा क्लोस रहो वह भी clash squad में एक बंदे को दवाब रखके मारो तीन बंद एक सात रहो एक बंदे को मालने के लिए पिस्टॉल लाउंड बर क्योकन आप भाइब बहुत मेंटर करता है तो यह नहीए तो आप अथे इस्राण और टिपसए इलिमिनेट ट्रिक तो इलिमिनेट् आपका 3rd round एक जीत चुका है तो उस round पी आपको eliminate करना है क्यों eliminate करने के लिए बोलो मिरेक उपर देख सकते 1400 coin है तो हम लोग eliminate कर लेंगे and eliminate करने के बाद ओव लोग gun तो खड़ी देंगे कैसे समझ लो हम दिमाग को काम भी लगा रहा है ओलोग गन खड़ी देंगा हमको मानने के लिए बर उसका ओलोग गन को वेस्ट हो जाएगा हम यहाप पर इलिमेट कर लेंगे हमको निक्स राउन पर क्या पॉइंट मिलता है आप देखते रहो हम यहाप पर इलिमेट कर रहे हैं 1400 कोईन है उपर देख सकते हो यह बहुत ही इंपोर्टेंट टिप्स है और आपको बहुत ही जादा काम आने बाला है और यह टिप्स आपको थर्ड राउन पर यूज कर सकते हो तीन डाउन जीदने के बाद जब हार जाओ तो या दो राउन पर हार जाओ तो अब देखो हमारा कोईन देख सकते हो 4200 कोईन तो इससे आप सब कुछ खड़ी सकते हो तो यह रहार सेकेंड नमबर टिप्स कैसे आपको कोईन केन करना है और कैसे आपको इलिमेट करके कोईन मिलेगा नेक्स राउन पर लड़ाई करने के लिए तो यह रहा सेकेंड नमबर टिप्स तो उस राउन पर हमारे पास था 1400 कोईन जिससे आप एक गण ही खड़ी सकते हो भेज तो छोड़ दो तो उन लोग के पास लेबल 3 का भेज़ दोगा तो दिमाग ऐसे लगाओ कि इलिमेट कर लो आपके पास कोईन आजाए जैसे मैं बताया उससे आप लड़ाई कर पाओ नेक्स राउन के लिए नेक्स राउन आपको लेबल 3 का भेज मिल जाएगा अच्छा गण मिल जाएगा तो यह रहा 2 नबर टिपसद्ब्ग मिल चूज तो आप खी करना है एक स्कार पास ख आप सबसे इंपर्टेंस इंपर्टेंट टीपस तो आप आते हैं तर्ड नंबर टिपससी तरफ तो थर्ड नंबर टिपस से गण चूज टिपस जीदने के बाद 2nd round पर एक shotgun लोगे तो आपका भेज नहीं रहेगा उन लोगे पास तो गन है भेज तो नहीं हो सकता है और भेज भी हो भी सकता है तो यही चीज हो सकता है तो आप 1st round जीते हो तो एक Thompson and एक भेज रहने की कोशिश करो भेज बहुत ही important है उन लोगे के पास भ आपके पास Thompson है उसके पास M60 है तो ऐसे नहीं होगा क्योंकि वो भी आपको मारेगा आपको मारेगा और आपको मारेगा तो इसलिए आप भेज लो 1st round जीदने का बात एक Thompson लो या पिस्टॉल या M60 लो ले सकते हो कम प्राइस में दोनों डाउन खेलने की कोशिश करो 1st and 2nd तो यह रहा हमारा 3rd number टिप्स की कैसे आपको गन चूज करना है तो देख सकते हो हम कैसे level 2 का वेज लेके and Thompson गन को लेके कितना अच्छी तरीके से वंदे को मार पा रहें Thompson बहुत ही अच्छा गन है MP40 जैसा ही चलता है तो headshot भी पड़ता है कुछ कुछ टाइमर कुछ कुछ टाइमर कुछ कुछ टाइम प्रोड़ है तो यही है तो आप यूज कर सकता है और गंच उसके बार में और एक टिप्स आपको बता दे यह जो clash squad है ज्यादा तर लड़ा इतना गला बनते जा रहे है आप रंग कुछ करोंगे तो बंदे गलेगा आपको तो देख रहे हो मेरे राउं पर इंपर heroic बाला बंदा रहे है तो आपको close range का प्रोड़ लेना है क्योंकि धीड़े-धीरे zone close होथा जाएगा तो आपको close range पर चला रहे है तो और एक tip है close range का गन लो एके लो एके सॉरी जो आप थॉमसर ने वह यूज करो शॉर्ट गन लो एंड बहुत सार एमेटी-87 यूज करते हो लॉंग रेंज के गन नहीं लो तो ही अच्छा है कुछ-कुछ बंदे देखते हैं स्काल लेके खेले एकी लेके खेले कुछ काम करनी है गन चुछ क बेभी आपको खेलना मतलब आप सभी को नहीं आपका तीन बंदे क्लोस पर फाइट करेगा और एक बंदा उपर से डैमेज करेगा क्यूंकि कुछ-कुछ ऐसा मैप देता है जैसे हम आप कटालुष्टिया पर हैं देख सकते हो तो यहाँ पर आप उपर जा सकते हो तो उप आपका स्कुआट का एक बंदे चो अच्छा लॉंग रिंज पर मारता है उसको उपर पर विठा दो कि तुम उपर से डैमेज करना हम लॉंग रिंज पर फाइल लेगे जैसे में आपर कर ब्राव देख सकते हो मैं जब बंदे को यह 94 से दूर से देख रहा हो 3-4 बंदा है दूर से एकदम दिखता है हमारा तीन बंदा नीचे खेड़ ला है और मैं अकिला उपर से डैमेज कर रहो और हमारा बंदा क्लोस में मार रहा है तो रैंक पुश करने का यह सबसे बहुत ही अच्छा तरीका है कि आपका एक बंदा जगा पे आप उपर जा सकते हो आपका ब च्छा इस बेश बेज भी ले सकते हो वह लेके उपर से एक बंदा डैमेज करेगा एंड तीन बंदा नीचे से क्लियर करेगा तो आसानि हो गई नीचे को मानने के लिए तो वीन तो यहराक ओ आते हैं फिप्नामब्र टिप्स की तरफ फिब नमबर टिप्स थी बहुत इन नहीं पेलो किछ करें कि बेसे पर कि today we're did we were अच्छी लग रहे तो जरूर से जरूर प्लीश सभी मेरे बाइ को शीर करो सभी को शीर करो सब्सक्राइब करो तेर चैनल प्रने हो जरूर सब्सक्काइब करदो मेरे भाई और यहाँ पर देख सको है वही टेगनिक आप यूज करें हमारा तीन बंदा नीचे फाइल ले रहा है और मैं उपर से फाइदा ले रहा है और उपर से फाइदा नहीं मैं डेमेज कर रहा हूं वो लोग मार रहे हैं देख सकते हो कितना अच्छा टेगनिक है एक बंदे को उपर भेज़ दो जहाँ पर बंदा और मैं आप पर से देखो एक बंदे को यहां से देख रहा हूं देखो यह बंदा यहां से आप मेरे को दिख रहा है और उनलों को नहीं दिख रहा है मैं यहां से डेमेज करा और उधर से हमारा बंदा मार दिया मैं बोल दिया तो उपर से दिखता है सब कुछ तो य आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ फिप नंबर जो टिप्स है आपको स्कॉट के उपर डिपेंड तो रहना होगा कि आप चार बंदे खेल लो हूँ मैं अकेला तो सोलो वर्से स्कॉट केल सकता था बट एक लैश कॉट आपका सोलो वर्से स्कॉट केलने के लिए नहीं ह के उपर डिपेंड तो रहना ही पड़ेगा वल्दब आपको चार बंदे फ्रेंड होना चाहिए जो आपके साथ दिन रात खेलता हो तो ऐसे फ्रेंड के साथ खेलो और दो नंबर टीममेट के उपर भरोसा की भरोसा मंत्रिममेट है कि आपको दो-दो हम देख रहे हो दो- हमारा बंदा तुरण से घृवर लगा के हील करने आ गया तो ऐसे आपको बंदा चाहिए एक बंदा हील करें एक बंदा कबर दे तो सबसे अच्छा रहेगा कि क्लैश कोट के जीतने के लिए आपको अच्छा स्कॉर्ट की जरूरत है जो आप लोग एक साथ खेलते हो बहु एक मैंच जीते को हुए तो ही फीम पुसट जाओगे तो बहुत ध्यान से आपको पूछ करनाथ और आप जरूर रोंनिम्वी करनाः और अभीडियो को अच्छी लगे जरूर शेयर करो लाइक करो लॉपाल ठीक्राइब करते रहो रंग झाल झाल